दोस्तों, इस वीडियो में हम आपके साथ 10 मिनट रूल शेयर करने वाले हैं और आपको ऐसी 10 morning habits बताने वाले हैं जिन्हें आप रोज सिर्फ 10 मिनट भी करोगे तो आपकी ब्रेन पावर इंप्रूव होगी, आप दिन भर लेजी फील नहीं करोगे, आप प्रोक्रेस्टिनेशन की आदत से बाहर निकल पाओगे और आप physically and mentally healthy feel करोगे। अगर आप सारी हैबिट्स एक साथ फॉलो करना चाहते हो तो बहुत बढ़िया, लेकिन ऐसा करना जरूरी नहीं है, बल्कि आपको सिर्फ इस वीडियो को लास्ट तक देखना है और वही हैबिट्स को चूज करके फॉलो करना है जो आपको आपके लिए बेस्ट लगती हैं। तो आप हमें कमेंट्स में बताइएगा जरूर कि कौन सी हैबिट्स हैं जिन्हें आप डेली 10 मिनट फॉलो करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। Number one, drink a glass of water. दोस्तों, क्या आपको पता है कि हमारे ब्रेन में 70% सिर्फ पानी होता है और अगर हम दिन भर में या सुबह उठते ही जरूरत के अनुसार इनफ पानी पीते हैं तो यही वाटर हमारे ब्रेन और हमें दोनों को एनर्जाइज कर सकते हैं। एक्चुअली होता यह है कि लगातार सात से आठ घंटे सोने के दौरान पानी ना पीने से हमारी ब्रेन एंड बॉडी डिहाइड्रेशन की स्टेट में चली जाती है और हार्वर्ड मेडिकल स्कूल की रिसर्च कहती है कि डिहाइड्रेशन की वजह से हमारे ब्रेन सेल्स ड्राई हो जाते हैं और इसी वजह से आप मॉर्निंग में सिर दर्द, लेजीनेस, थका हुआ और फ्रस्ट्रेटेड फील कर सकते हो। तो दोस्तों, बेस्ट होगा कि आप सुबह उठते ही खाली पेट सिर्फ एक या दो ग्लास पानी जरूर पीजिए। ऐसा करने से आपकी बॉडी में मेटाबॉलिज्म बूस्ट होगा और ये पानी आपकी बॉडी से टॉक्सिन्स को खत्म करने में मदद करता है। अब आप चाहें तो इस पानी में लेमन भी ऐड कर सकते हैं जो कि ऑप्शनल है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको ये पानी बिल्कुल आराम आराम से पीना है। और हम आपको एक और बोनस टिप देना चाहेंगे जो हम खुद भी फॉलो करते हैं, और वो ये है कि आप एक कॉपर यानी कि तांबे के जग में रात को पानी रखिए और सुबह उठ के उस पानी को एक या दो ग्लास खाली पेट पीजिए। इसके काफी फायदे हैं। अगर आपको सुटेबल लगे तो ही करिए, वरना आप नॉर्मली भी सुबह बॉटल से एक या दो ग्लास पानी पी सकते हैं। Number three, listen music. क्या आपको पता है कि आपका म्यूजिक टेस्ट आपकी पर्सनैलिटी शो करता है और सिर्फ कुछ देर किसी पर्टिकुलर टाइप का म्यूजिक आपके मूड को और पूरे दिन को अच्छा या बेकार भी बना सकता है, जो कि आपने सैडनेस में सैड गाने सुनने के बाद सैड मूड करके एक्सपीरियंस किया होगा, या पार्टीज में लाउड एंड एनर्जेटिक गाने सुन के एनर्जाइज्ड फील करके। वो इसलिए क्योंकि इसके पीछे एक साइकोलॉजिकल रीजन है और वो है कि म्यूजिक के अकॉर्डिंग मूड चेंज होना। तो अगर आप दिन की शुरुआत में सिर्फ 10 मिनट भी कोई भी पॉजिटिव, काम या अच्छा इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक सुनते हैं तो ऐसा करना आपके मूड को उसी के अकॉर्डिंग काम, पॉजिटिव, हैप्पी या मोटिवेटेड फील करवाएगा। पर आपको सुबह रॉक म्यूजिक या कोई अग्रेसिव और लाउड म्यूजिक नहीं सुनना है, बल्कि आपको कोई अच्छा सॉन्ग, काम म्यूजिक या इंस्ट्रूमेंटल सुनना है। बाकी रॉक, हिप हॉप या अदर म्यूजिक आप दिन में कभी भी सुन सकते हैं, लेकिन सुबह सुबह नहीं। Number four, read something inspiring. अगर आप दिन की शुरुआत में ही inspired, motivated and positive mindset चाहते हैं तो बेस्ट वे है कि आप दिन की शुरुआत में कुछ सक्सेसफुल एंड इंस्पायरिंग लोगों की बातें अपने दिमाग में डालें, जो कि आप उनकी बुक्स या आर्टिकल से जान सकते हैं। जरूरी नहीं है कि मॉर्निंग में एक घंटे आप बुक पढ़ो, अगर आपको पसंद है तो बात अलग है, वरना आप सिर्फ 10 मिनट भी अच्छा कुछ पढ़ते हैं तो उससे आपका माइंडसेट डे की स्टार्टिंग में ही अच्छा हो जाएगा। एक्चुअली हर बुक का हर चैप्टर इंस्पायरिंग नहीं होता। तो दोस्तों, इसे आसान बनाने के लिए हम आपको एक बुक सजेस्ट कर रहे हैं जिसे हम खुद भी पढ़ते हैं, और वो है डॉक्टर रॉबर्ट एच शूलर की book life changers dreamers and doers. इसमें काफी सारी स्टोरीज एंड चैप्टर्स सिर्फ एक एक या दो दो पेजेस की है, तो आप डेली एक न्यू स्टोरी पढ़ पाओगे और सिर्फ एक या दो पेजेस में स्टोरीज खत्म होने से आप आसानी से रोज 10 मिनट में कोई भी चैप्टर खत्म कर पाओगे। और ये सभी स्टोरीज बहुत ही इंस्पायरिंग होती हैं जो आपको मॉर्निंग मोटिवेशन देने के लिए काफी हैं। Number five, deep breathing. ज्यादातर लोगों के लिए 10 मिनट्स भी मेडिटेशन करना या अपने दिमाग को शांत रखना मुश्किल होता है, लेकिन वहीं डीप ब्रीदिंग करना सभी के लिए इजी है। तो आपको सुबह 10 मिनट्स के लिए डीप ब्रीदिंग करनी है, यानी कि breathe in and breathe out करके गहरी साँसें लेनी है, जिसके काफी फायदे हैं, जैसे कि कामनेस एंड पीस महसूस करना, फोकस एंड कॉन्सेंट्रेशन इंप्रूव होना, स्ट्रेस, एंगर और एंग्जाइटी कम होना, साथ ही एनर्जी लेवल बूस्ट होना, और भी कई बेनिफिट्स हैं। तो अगर आपका माइंड पूरे दिन भर stress, over thinking and anxiety में रहता है और फोकस की कमी है, तो आपके लिए ये डीप ब्रीदिंग बहुत ही फायदेमंद होगी, क्योंकि इसके मेंटली एंड फिजिकली दोनों ही एरियाज में काफी फायदे हैं। आप इस ब्रीदिंग एक्सरसाइज को ठीक से इंटरनेट की मदद से सीख सकते हैं। Number six, move your body. Orthopaedic surgeon Glenn Shi कहते हैं कि सिर्फ कुछ देर प्रॉपर अच्छे से स्ट्रेचिंग करना आपकी बोन्स एंड जॉइंट्स की इंजरी के चांसेस को कम करता है, आपके मसल ग्रोथ होती है, मसल पेन कम होता है, साथ ही ब्लड प्रेशर को अच्छा और ब्रेन में ऑक्सीजन पहुंचाता है। अगर आप पूरे दिन भर लेजीनेस फील करते हैं या बॉडी में पेन महसूस करते हैं तो सिर्फ 10 मिनट्स की स्ट्रेचिंग आपको इसे दूर करने में आपकी हेल्प कर सकती है। तो अगर आप सुबह उठ के सिर्फ 10 मिनट्स भी प्रॉपर स्ट्रेचिंग करते हो, जिसमें आपकी बॉडी का हर एक पार्ट अच्छे से स्ट्रेच हो रहा है, तो आप पूरा दिन फ्लेक्सिबल एंड एक्टिव फील करोगे। Number seven, take sunlight. Plants, trees या बाकी चीजों की तरह ही हम ह्यूमंस के लिए भी सनलाइट लेना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि सनलाइट हमारे मूड को अफेक्ट करने के साथ ही हमें विटामिन डी देती है। और तो और सनलाइट ब्रेन में सेरोटोनिन नाम के केमिकल के प्रोडक्शन को भी इंक्रीज करती है, जिसे हैप्पी हार्मोन भी कहा जाता है। साथ ही सूरज की किरणें हमारी ब्रेन के जनरल कॉग्निटिव फंक्शन को भी पॉजिटिव वे में अफेक्ट करती हैं, जो कि हमारे मूड को स्टेबल रखने के साथ ही इंप्रूव भी करता है। तो अगर आप घंटों एक ही जगह या रूम में बैठे रहते हो और बाहर जाके कभी भी सनलाइट नहीं लेते हो, तो ऐसा करना आपकी सर्केडियन रिदम को खराब कर सकता है। साथ ही आप में डिप्रेशन, सैडनेस और लेजीनेस के चांसेस बढ़ सकते हैं। लेकिन आप इन सबको अवॉइड कर सकते हैं सिर्फ 10 मिनट सनलाइट लेके। Number eight, take cold shower. अगर सर्दी नहीं है तो सुबह सुबह ठंडे पानी से नहाना आपको पूरी तरह से जगाने में और लेजीनेस खत्म करने में कारगर साबित होता है और ये आपके माइंड को क्लियर करता है और आपके एनर्जी लेवल को भी बूस्ट करता है। तभी इसे वर्ल्ड वाइड काफी प्रोडक्टिविटी कोचेस प्रमोट करते हैं, क्योंकि कोल्ड शावर लेने से रिसर्चर्स में देखा गया है कि कोल्ड शावर हमारी बॉडी में व्हाइट ब्लड सेल्स के काउंट को इंक्रीज करता है और यही व्हाइट ब्लड सेल हमारी बॉडी को बीमारियों और जर्म्स आदि से प्रोटेक्ट करते हैं। लेकिन वर्ल्ड वाइड कुछ मोस्ट प्रोडक्टिव लोगों का कोल्ड शावर को लेने के पीछे एक ही पर्पज होता है, वो है ज्यादा energised body, mood and mind. Number nine, plan your day.
अगर आप चाहते हैं कि आपका हर दिन वैसा ही जाए जैसा आप चाहते हैं तो आपको डे प्लानिंग की हैबिट रोज फॉलो करनी चाहिए। तो हर सुबह आप 10 मिनट्स दीजिए आपके डे को प्लान करने के लिए। ऐसा करने से आप कोई भी चीज भूलेंगे नहीं और अपने कामों और हैबिट्स को एक सीक्वेंस एंड ऑर्डर के साथ फॉलो कर पाएंगे। और प्लानिंग करना आपके चांसेस बढ़ा देता है आपके डेली कामों को डेफिनेटली कंप्लीट करने का, क्योंकि ये आपके ब्रेन को ऑर्गेनाइज्ड एंड डिसिप्लिन रखता है। और आपको अपनी ये लिस्ट को आपको एक पेपर पे लिखना चाहिए बजाय फोन के, क्योंकि फोन आपको डिस्ट्रैक्ट भी कर सकता है। और पेपर पे टास्क के आगे कंप्लीट का चेक मार्क लगाने से एक सेटिस्फेक्शन भी मिलती है। और इवन आप चाहे तो आप ये 10 मिनट्स की प्लानिंग एक रात पहले दूसरे दिन को एडवांस में प्लान करने के लिए भी कर सकते हैं, को आपके हिसाब से सुटेबल लगे। Number 10, reflection. We are sure आप में से ज्यादातर लोग सोने से पहले या सुबह उठने के बाद जो चीज करते होंगे वो है अपने फोन को यूज करना। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में रियली कुछ बड़ा और अच्छा अचीव करना चाहते हैं तो प्लीज हर दिन की स्टार्टिंग में सिर्फ खुद पे और अपनी लाइफ पे रिफ्लेक्शन डालने की हैबिट डालिए। यानी कि आप daily 10 minutes peaceful mind के साथ खुद के बारे में, अपनी लाइफ के बारे में, अपने गोल एंड लाइफ पर्पस के बारे में जरूर सोचिए और ये देखिए कि आपकी अभी आपके लाइफ गोल्स के अकॉर्डिंग कैसी परफॉर्मेंस है। डेली सोचिए कि मेरा आज का दिन कैसा जाना चाहिए और मैं कैसे आज का अपना ये दिन अच्छा बना सकता हूँ। आप खुद से डीप क्वेश्चंस पूछिए। ऐसा करना आपको लाइफ में क्लैरिटी एंड सेल्फ अवेयरनेस देगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके इस चैनल को ग्रो करने में सपोर्ट करो और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोस मिस ना कर पाओ। और साथ ही अगर आप चाहते हो कि हम किसी और टॉपिक या प्रॉब्लम पे वीडियो बनाएं तो प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, हम उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे क्योंकि हम यहाँ आपकी हेल्प करना चाहते हैं। Thank you for watching.